Hi everyone, welcome back again. तो आप सभी को पता है टॉपिकल डिस्कशन हम कर रहे थे हमारे 2023 के Current Affairs का। अपनी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और आज हमारे सामने सेकेंड वीडियो होगी, यानी कि February मंथ के इंपॉर्टेंट agreements और Summits से रिलेटेड आपके साथ डिस्कशन होगा। ये मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम है, इस पर जाकर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट कर सकते हैं, मुझसे अपनी बातें पूछ सकते हैं। ये मेरे Telegram का लिंक है, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। इन दोनों ही चीज़ों के और बाकी सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपका पेस्ट किया हुआ है, आप वहाँ से उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए फिर अपनी इस क्लास को भी हम शुरू करेंगे। पहला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड ने जनवरी 2023 में मालिबन बिस्किट लिमिटेड के साथ एक रणनीति साझेदारी की घोषणा करी। मालिबन बिस्किट लिमिटेड एक्चुअली में किस देश के अंदर बेस्ड है, यानी कि स्थित है? तो सवाल आप समझ गए होंगे, रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट्स ने अनाउंस किया है कि स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप कर रहे हैं मालिबन बिस्किट्स लिमिटेड जनवरी 2023 के अंदर। अब ये जो बिस्किट लिमिटेड है ये आपका कौन से देश का है? तो पहली चीज़ तो ये न्यूज़ में थी, यानी कि चर्चाओं में थी, तो आपका सवाल का उत्तर सबसे पहले मुझे बताना पड़ेगा। ये आंसर हो जाएगा आपका श्रीलंका। इसको लेकर आपको कोई इश्यू नहीं होना चाहिए। अब मैं अगर आपसे श्रीलंका के बारे में पूछूं तो श्रीलंका की कैपिटल को लेकर आप सभी को वैसे पता ही होता है, ये है आपकी श्री जयवर्धनेपुरा, पूरा स्पेलिंग ठीक है, स्पेलिंग ठीक ही होगी वैसे तो, कोटे। तो ये आपको कैपिटल के रूप में याद रखनी है। करेंसी को लेकर बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है, श्रीलंका रुपया है। इसके अलावा मलेशिया एक आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। मलेशिया की अगर कैपिटल को लेकर आपसे पूछा जाए और ऐसा से भी पूछता रहता है, तो ये रहती है आपकी कुआलालंपुर, कुआलालंपुर, <laughs> ठीक है। तो ये आपकी कैपिटल हो जाएगी। करेंसी, करेंसी को लेकर ऐसे से पूछ चुका है मलेशिया की, तो ये है आपकी मलेशियन क्या है, रिंगिट, रिंगिट करके ना, R I N double G I T, ये इसकी क्या है, करेंसी है। इंडोनेशिया की अगर हम बात कर लें तो कैपिटल क्या है, कैपिटल है इसकी जकार्ता। और अगर करेंसी की बात कर ली जाए इंडोनेशिया की तो वो क्या है, इंडोनेशियन रुपया। मैं यहाँ पर इंडोनेशियन के साथ बस आपका रुपया लिख देता हूँ। मालदीव्स की बात करें तो मालदीव्स की कैपिटल क्या है, मालदीव्स की कैपिटल क्या है, माले है ना, माले, ठीक है, माले इसकी कैपिटल है। और वो क्या है इसका करेंसी, तो इसका करेंसी है मालदीवियन रुफिया। ये रुफिया है, R U R U F, ये U F I Y double A, तो ये इनकी संबंधित है, यानी कि बाकी का भी मैंने बता दिया। इस बिस्किट कंपनी का मैंने जिक्र किया था, श्रीलंकन कंपनी है, रिलायंस कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड ने इसके साथ अपनी पार्टनरशिप करी है, तो ये आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि हॉल के साथ भारतीय मल्टी रोल हेलीकॉप्टर आईएमआरएच, जिसको हम इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर के नाम से जान रहे हैं, कि इंजन और इसके नौसैनिक संस्करण के विकास के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए। हॉल कहीं पर भी आपका इन्वॉल्व हो जाए ना, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कहीं पर भी आपका इन्वॉल्व हो जाए, अलग-अलग प्रकार के इंजन जैसे कि आपका आईएमआरएच के इंजन को लेकर यहाँ पर इन्होंने अपना ये डिसीजन लिया, यानी कि इनके साथ एग्रीमेंट साइन किया है। इनको ज़रूर याद रखना है कि किसके साथ है। तो ये है आपका Safran helicopters engine, Safran helicopters engine के साथ इन लोगों ने ये समझौता किया। अब इस, अ, इस, इस क्वेश्चन के अंदर हमें हॉल को लेकर चीज़ कुछ कुछ चीज़ें याद रखने के लिए ज़रूरी होनी चाहिए। HAL obviously Indian state owned aerospace and defence company है। स्थापना को लेकर पूछा जाए तो 1940 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी, ये एक चीज़ आप याद रख सकते हैं। हेडक्वार्टर्स को लेकर पूछ लिया जाए तो ये आपको बेंगलुरु याद रखना है, ये एक आपका बन, बन सकता है। ये आपकी कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में काम करती है, ठीक है। तो ये हॉल से संबंधित आपकी कुछ कुछ जानकारी है। आपको चेयरपर्सन को लेकर पूछ लिया जाए तो चेयरपर्सन इसके करंटली कौन है, तो आर माधवन आपको याद रखना है, ठीक है। ये हमारे वाले आर माधवन नहीं है, ठीक है, ये अलग है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है भाई। आगे आइए, अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं February 2023 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसको हम Indian space research organisation ISRO के नाम से भी जानते हैं, इन्होंने अपना एक गगनयान मिशन है उसको आगे बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी करी। इससे अच्छा सवाल आपको क्या ही मिलेगा। तो पहली चीज ये बन जाएगा कि इसरो ने पार्टनरशिप करी इंडियन नेवी के साथ, इंडियन नेवी के साथ गगनयान मिशन को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। तो इनिशियल रिकवरी ट्रायल इन्होंने अपने क्रू मॉड्यूल को लेकर यहाँ पर स्पेस डाउन किए थे आपके ओशियन के अंदर, वहाँ पर ट्रायल हुए, ठीक है। तो वो सब चीज़ें हैं। तो गगनयान प्रोजेक्ट को लेकर बात करूँ तो इसमें आपका ह्यूमन स्पेसक्राफ्ट की कैपेबिलिटी को देखा जाएगा, ऑर्बिट के अंदर भेजा जाएगा, 3 दिन का ये मिशन होगा, फिर उसके बाद इनकी वापसी होगी अर्थ के ऊपर। अब मैं अगर आपसे इंडियन नेवी की बात कर लूँ, इंडियन नेवी से रिलेटेड आपको क्या है, आपको ये पता होगा कि देश के जो राष्ट्रपति हैं यानी कि देश के जो प्रेसिडेंट हैं, ये क्या होते हैं, सुप्रीम कमांडर होते हैं, सभी को पता होगा। ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, सुप्रीम कमांडर कौन होता है हमारे इंडियन नेवी का या फिर बाकी की फोर्सेस का, प्रेसिडेंसी होता है। इसके बाद और क्या है, फाउंडेशन को लेकर चलो पूछ लिया जाए तो ऑब्वियसली 26 जैन 1950 को आपको इसके फाउंडेशन के रूप में याद रखना है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है, नेवल स्टाफ के चीफ कौन है, तो इनको लेकर याद रखना है, ये हैं आपके एडमिरल आर हरि कुमार। ये आपको एक चीज़ आपके इंडियन नेवी से रिलेटेड याद रखनी है। और ये सभी को पता होगा कि हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है, सीडीएस कौन है, तो वह है हमारे अनिल चौहान जी।
ठीक है, तो ये कुछ संबंधित जानकारी थी। इसरो को लेकर भी आपको कुछ कुछ चीज़ें अगर याद रखने का मौका मिले तो हेडक्वार्टर्स एक तो सभी को पता होना चाहिए, बेंगलुरु के अंदर है। उसके बाद चेयरमैन को लेकर आपको पता होना चाहिए, करंट चेयरमैन कौन है इसके? एस सोमनाथ। एस सोमनाथ, एस से आपका श्रीधरा है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिखने रहा हूँ श्रीधरा सोमनाथ है। फाउंडेशन कब करी गई थी? 1969 के अंदर करी गई थी। किसकी? इसरो की। और फाउंडर कौन थे सभी को पता है, आपके विक्रम साराभाई इसरो के फाउंडर के रूप में जाने जाते हैं। तो ये रिलेटेड चीज़ें आपको ज़रूर यहाँ पर याद रखनी चाहिए। अच्छा सवाल था, हमने ये भी जान लिया कि मिशन कौन सा था, किसका इन्वॉल्वमेंट है और क्यों किया था और कब किया था। ठीक है, अगला सवाल देखिए। February 7 2023 को रूस और किस देश की सरकारों ने शांतिपूर्ण उद्देश्यों के लिए परमाणु प्रौद्योगिकियों के उपयोग के क्षेत्र में सहयोग विकसित करने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया? पहली चीज, इंटरनेशनल न्यूज में रशिया किसी के साथ एग्रीमेंट साइन कर रहा है जहां पर वो डेवलप करेंगे cooperation in the field of using nuclear technologies peaceful purposes के इसके लिए। तो ये कंट्री का नाम आपको याद रखना है कि खबरों में क्यों था, म्यांमार के साथ इन्होंने ये आपका समझौता किया था। ठीक है, तो इन दोनों देशों की सरकार इसके अंदर आपकी शामिल हुई थी। बाकी अगर मैं आपसे रशिया की बात करूं तो रशिया को लेकर आपका पहले तो ये बन जाएगा कि कैपिटल कहाँ पर है, सभी को पता होगा मॉस्को। ठीक है, मॉस्को आपकी कैपिटल हो जाएगी। करेंसी, करेंसी को लेकर आपका सवाल पूछ चुका है एसएससी, तो ये आपकी रूबल होती है। ठीक है, रशियन रूबल करके बोल देते हैं। प्रेसिडेंट को लेकर सभी को पता है, ये कौन है आपके, व्ला, ऐसी है ना स्पेलिंग, दिमिर, व्लादिमीर पुतिन, पुतिन नहीं है पुतिन है। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर जरूर याद रखिएगा, प्राइम मिनिस्टर के बारे में जनरली लोग नहीं सुनते हैं, तो ये हैं आपके मिखाइल मिशुस्तिन, मिशुस्तिन, तो ये इनके पीएम है। और क्या है, म्यांमार को लेकर जान सकते हैं, कैपिटल क्या हो जाएगी इसकी, कैपिटल बन जाएगा आपका नई, सही है ना, नई पी इत्वा, ये इसकी कैपिटल है। करेंसी बर्मीज कयात है, बर्मीज कयात, यहाँ पर लिख दीजिएगा बर्मीज कयात। और प्रेसिडेंट कौन है, प्रेसिडेंट रहेंगे इसके आपका मिंत स्वे। और अगर आपसे नेशनल स्पोर्ट्स को लेकर पूछा जाए तो ये भी आपका एसएससी पूछ चुका है, क्लोन। ठीक है भाई, मुझे नहीं पता है कौन सा स्पोर्ट्स है, लेकिन ये इनका नेशनल स्पोर्ट्स है। तो याद रखिएगा इन दोनों के बीच में समझौता हुआ था जहां पर पीसफुल पर्पसेस के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज के क्षेत्र के अंदर कोऑपरेशन करने के लिए इनके बीच में समझौता हुआ था। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, India will jointly organise the twelfth world Hindi conference in which country? Twelfth edition होगा वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का। पूछा जा रहा है कि इंडिया इसको जॉइंटली ऑर्गेनाइज कर रहा है कहाँ पर? फिजी इसका आंसर होगा। ठीक है, तो मिनिस्ट्री मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स।
ठीक है, और फिजी सरकार के साथ कोऑपरेशन के अंदर आकर इसको आपका ऑर्गेनाइज करेगी। एक थीम आप याद रख सकते हैं, थीम बन सकता है आपका कि ट्वेल्थ जो एडिशन है वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस का, उसका थीम क्या है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ Hindi traditional, traditional knowledge, traditional knowledge to AI, Hindi traditional knowledge to AI यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। पिछली वाली जो हुई थी यानी कि ग्यारहवीं जो हुई थी, इलेवेंथ वाली, वो कहाँ पर हुई थी? वो आपकी मॉरिशियस के अंदर हुई थी, मॉरिशियस के अंदर हुई थी 2022 के अंदर। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। फिजी को लेकर अगर किसी को कोई डाउट हो तो आप मैप का यूज़ कर सकते हैं। ये आपका साउथ पैसिफिक ओशियन के अंदर एक आइलैंड नेशन है, यानी कि द्वीपीय देश है। कैपिटल आप ज़रूर याद रख सकते हैं क्योंकि चर्चा में है, तो कैपिटल है इसकी सूवा, सूवा इसकी कैपिटल है। और क्या है, करेंसी इसकी फिजियन डॉलर है मेरे ख्याल से, वो तो आप याद रख ही लोगे, फिजियन डॉलर हो जाएगी। बाकी बस इतना ही होता है। आगे आइए, अगला सवाल ये आपसे पूछ रहे हैं कि एयर इंडिया के लिए 250 विमान प्राप्त करने के लिए टाटा समूह ने किस कंपनी के साथ एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? To acquire 250 aircrafts for Air India, Tata Group has signed a letter of intent with which company? आप सभी ने सुना होगा, टाटा ग्रुप इंडक्ट करेगा 250 एयरक्राफ्ट्स एयरबस से। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर रहेगा एयरबस से इन्होंने इन एयरक्राफ्ट्स को क्या किया है, आपका एक्वायर किया है। तो एक अच्छा सवाल था। टाटा ग्रुप के बारे में सभी को पता होना चाहिए कि टाटा ग्रुप की फाउंडेशन कब करी गई थी, 1868 के अंदर। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। फाउंडर को लेकर अगर आपसे पूछा जाए तो इसके फाउंडर कौन है आपके, जमशेदजी टाटा। ठीक है, बाकी अगर मैं चेयरमैन की बात करूं, चेयरमैन एंड एमडी कौन है आपके, एन चंद्रशेखरन। एन से आपका नटराजन है, चंद्रशेखरन। हेडक्वार्टर्स को लेकर आपको अगर पूछा जाए तो ये आपका मुंबई रहेगा। ठीक है, तो एयरबस से इन्होंने 250 एयरक्राफ्ट को एक्वायर किया है, याद रखना है। इसको लेकर इन्होंने लेटर ऑफ कंटेंट पे साइन किए थे। अगला सवाल ये पूछ रहे हैं कि seven year old prince becomes first digital citizen of which country? सात वर्षीय प्रिंस किस देश के पहले डिजिटल नागरिक बने? तो देखो सेवन ईयर ओल्ड प्रिंस पहले डिजिटल सिटीजन बने हैं भूटान के। ठीक है, एक चीज़ आपको याद रखनी है। तो, तो भूटान का रॉयल हाइनेस है ना, जिसको आप प्रिंस के नाम से, नाम क्या है, द ग्यालसे, ठीक है, प्रिंस, ठीक है, ये पहले कंट्री के फर्स्ट डिजिटल सिटीजन बन गए हैं। इन्होंने ऑन बोर्ड किया with the Bhutan national digital identity के साथ वॉलेट के अंदर February 2023 के अंदर। भूटान को सभी को पता होगा एक लैंड लॉक कंट्री है, ठीक है, लैंड लॉक कंट्री है, यानी कि आपका इधर उधर से बाकी देशों से घिरा हुआ है। किंग का नाम वैसे पूछा नहीं जाएगा, ठीक है, लेकिन ऐसे याद रख लीजिएगा, जिग्मे खेसर, ये यहाँ के किंग हैं। करेंसीज को लेकर अगर पूछा जाए तो भूटानीज, भूटानीज क्या है, एक अजीब सा नाम था, नगु नगु करके, नगुल त्रम, भूटानीज नगुल त्रम इसकी कैपिटल वो है आपकी करेंसी, ठीक है। तो ये रिलेटेड जानकारी हमें लेनी थी। आगे आइए, अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि किस शहर ने बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2023 के 20वें संस्करण की मेजबानी करी? Which city hosted twentieth edition of Bio Asia Summit 2023? पहली चीज हमें आंसर पता रखना है कि हैदराबाद ने इसकी होस्टिंग करी है। अब हम रिलेटेड जानकारी लेने की कोशिश करते हैं। एशिया का largest life science and health care convention है, ठीक है, Asia's largest, Asia's largest life science लिख देता हूं, चलो, life sciences and health care, health care convention है आपका, कंडक्ट कराया गया 26 February 2023 को हैदराबाद के अंदर। एडिशन कौन सा था? ट्वेंटी वाला था। थीम को लेकर आप याद रख सकते हैं कि थीम इसका क्या था, advancing, advancing for one, shaping the next generation of humanised health care, ठीक है। तो ऐसे याद रख लेना, लिखने विखने की उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। Advancing for one, shaping the next generation of humanised health care. आयोजन को लेकर पूछा जा सकता है, हैदराबाद एडिशन था बीसवां बायो एशिया समिट 2023। ये है आपके February मंथ के इंपॉर्टेंट agreements and summits का सेकंड लास्ट सवाल। अंतरराष्ट्रीय biotech conclave, international biotech conclave का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? यूनियन मिनिस्टर कौन है एक हमारे, सभी ने सुना होगा, जितेंद्र सिंह। इन्होंने इनॉग्रेट किया आपका इंटरनेशनल बायोटेक कॉन्क्लेव। कहाँ पर किया? ये किया गया आपके इम्फाल के अंदर। ऐसे समिट्स को लेकर सवाल पूछते हैं, ठीक है। इम्फाल को लेकर कोई दिक्कत हो रही हो तो मणिपाल याद रखिएगा साथ में, ठीक है, वैसे पता होना चाहिए आपको। और ठीक है, मेरे ख्याल से इतना ही बहुत है इसको लेकर।
ये आपका आखिरी सवाल है आपकी आज की इस वीडियो का। संयुक्त राष्ट्र ने किस निकाय के, किस संयुक्त राष्ट्र के किस निकाय ने समुद्र के स्तर में वृद्धि पर अपनी पहली चर्चा आयोजित की? कौन सी वो बॉडी है यूनाइटेड नेशंस की जिसने पहला अपना डिबेट यहाँ पर आयोजन किया सी लेवल के बढ़ते हुए स्तर पर? तो ये रहेगा आपका यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। का जनरली लोग इसमें ज़्यादा दिमाग लगा देंगे, लेकिन सिक्योरिटी काउंसिल ने इसके ऊपर आपकी देखो ये बैठक का आयोजन किया था, ठीक है। और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ये कहा था कि दुगना हो गया है उन्नीस सौ तिरानवे से, तो जितना उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर सी लेवल था उससे डबल हो गया है आपका करंटली। किसने बात कही थी आपकी? वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने, ठीक है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट को लेकर अगर मैं आपसे कहूँ कि इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, तो ये आपका जेनेवा में है, ठीक है, जेनेवा स्विट्जरलैंड। और फाउंडेशन कब करी गई थी इसकी? तो फाउंडेशन 1950 को करी गई थी। और प्रेसिडेंट को लेकर वैसे पूछा नहीं जाएगा, प्रेसिडेंट का भी नाम आप याद रखिएगा, पितेरी तालाज, ये इनके प्रेसिडेंट हैं। किसके? डब्ल्यू एम डी के, यानी कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के। तो ये पहला था, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने इसका आयोजन किया था। अच्छा सवाल था। तो यार ये था आपका February 2023 मंथ के important agreements and summits. Playlist आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक मैंने करंट अफेयर 2023 करके एक Playlist बना रखी है, उसमें सारे टॉपिक को मैं ऐड कर रहा हूँ और इन सिंगल टॉपिक्स की भी Playlist को मैंने डाला हुआ है। बाकी अगर आपको मुझसे कनेक्ट करना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। और आप Telegram भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका भी आपको मैंने लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं तो वो भी कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वो घंटी घंटी जो है उसको बता के ऑल वाला बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो के नोटिफिकेशंस मिल जाया करें। आपसे अगली वीडियो में मिलूंगा, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.